दोस्तों, अगर आप भी अपना ईएमआई का पेमेंट समय पर नहीं कर पा रहे हो मतलब लेट करके पेमेंट कर रहे हो, एक महीने, दो महीने तो ये वीडियो आपके लिए बहुत जो है हेल्पफुल हो सकता है। क्योंकि दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक प्रो टिप्स शेयर करने वाला हूँ, जिसका मदद से आप बिना पूरा पेमेंट किए हुए भी आपका लोन को NPA होने से बचा सकते हो। और आपको ही पता है कि अगर NPA हो जाता है, ना केवल आपका सिबिल में इंपैक्ट होगा कि पूरे के पूरे जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट है वो एक साथ आपको पे करना हो सकता है। इसके लिए आपका लोन को जो है NPA होने से बचाना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो दोस्तों, मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल में अगर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो लाइक बटन को जरूर प्रेस करिएगा। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। दोस्तों, मान के चलिए कि आपका मंथली ईएमआई पाँच हज़ार रुपये है और आपने लगातार दो महीने जो है आपने ईएमआई लेट कर दिया है, मतलब दो महीने का ईएमआई आपका बाकी है और तीसरा महीने में आपका दिमाग में आ रहा है कि भाई अभी ये भी नहीं पेमेंट करूंगा तो मेरा NPA हो जाएगा। तो आप तीसरा महीने में जाके आपका टोटल दो महीने का पेमेंट कर रहे हो, मतलब दो महीने आपका कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे होगा कि आपका टोटल आउटस्टैंडिंग कितना हुआ, पाँच पाँच दस हज़ार रुपये। ये दस हज़ार रुपये आपका हो गया आउटस्टैंडिंग, प्लस जो तीसरा महीने पड़ा उसका भी ईएमआई है, तो जोड़ लीजिए टोटल कितना हो गया आपका, पंद्रह हज़ार का आपका आउटस्टैंडिंग हो गया। अब पंद्रह हज़ार जैसे आउटस्टैंडिंग हो गया तो टोटल आपका पंद्रह हज़ार के साथ साथ अलग भी चार्जेस लगेगा, बोलते हैं पेनल्टी या फिर लेट पेमेंट चार्जेस, तो वो भी जोड़ लीजिए, मान के चलिए वो आपको हो गया टोटल दो हज़ार। और साथ ही साथ कोई अगर पीनल इंटरेस्ट वगैरह लगा है वो भी जोड़ लीजिए हज़ार रुपये, तो टोटल कुल मिला के मान के चलिए कि तीन हज़ार रुपये आपका एक्स्ट्रा चार्जेस लगा है और पंद्रह हज़ार रुपये आपका ईएमआई है। ठीक है, आपने क्या किया, आपको लगा कि भाई मेरा तो तीन महीने का टोटल हो गया तो इसमें से मैं दो महीने के एक साथ पेमेंट कर देता हूँ, तो आपने मान के चलिए दस हज़ार रुपये आपने पेमेंट कर दिया और आपका बचा कितना, आठ हज़ार रुपये। ठीक है, तो आपके हिसाब से आपने दो महीने के ईएमआई पे कर दिया, खाली जो ये लेटेस्ट मंथ है उसका ही बाकी है और बाकी जो लेट पेमेंट चार्जेस लगा तीन हज़ार वो बाकी है, राइट। तो आपके हिसाब से एक ही महीने का ईएमआई बाकी है। लेकिन दोस्तों, अगर आप मेरा रेगुलर सब्सक्राइबर है तो आपको भी पता होगा कि इससे पहले मैंने एक चार्जिंग पैटर्न के ऊपर वीडियो बना था, जहां पे मैंने ये कहा था कि जो सिस्टम में, मतलब जो बैंकिंग का जो सिस्टम है वहाँ पे जो पेमेंट जब भी आता है कस्टमर का, वो पेमेंट आने के बाद जो एडजस्टमेंट होता है पेमेंट, उसमें अलग तरीके से एडजस्टमेंट होता है। मतलब सबसे पहले जो लेट पेमेंट और पेनल्टी वगैरह है उसमें एडजस्ट होता है, जो बचा कुछ अमाउंट है वो आपका ईएमआई में एडजस्ट होता है। तो यहाँ पे आपके हिसाब से आपने दो महीने का ईएमआई भर दिया, लेकिन आपको जो दस हज़ार रुपये है वो सबसे पहले जो लेट पेमेंट चार्जेस है टोटल कुल मिला के यहाँ पे आपको तीन हज़ार लगा था वो पहले आपको कट जाएगा। बचा हुआ जो सात हज़ार है उसमें से जो पुराना जो ईएमआई है पाँच हज़ार उसमें एडजस्ट होगा और बाकी जो दो हज़ार है वो दूसरा महीने के ईएमआई के साथ एडजस्ट होगा। मतलब यहाँ पे दूसरा महीने के ईएमआई में केवल दो हज़ार रुपये एडजस्ट होगा, मतलब तीन हज़ार रुपये बाकी दिखाएगा, प्लस लेटेस्ट महीने का जो ईएमआई है वो भी बाकी दिखाएगा। मतलब कुल मिला के ये बनेगा कि आपका दो महीने का ईएमआई सिस्टम पे बाकी दिखाएगा, साथ ही साथ दो महीने का लेट पेमेंट चार्जेस भी जो है कैलकुलेट होना शुरू रहेगा, प्लस आपका सिबिल पे भी जो है वो इंपैक्ट दिखेगा, प्लस सिबिल पे भी कैलकुलेट होगा। तो अब इससे बचने का उपाय क्या है? इससे बचने का दोस्तों सिंपल उपाय है कि जब भी आप पेमेंट करो सबसे पहले कलेक्शन इनके साथ जो है नेगोशिएट करना स्टार्ट कर दो, भाई मेरा लेट हो गया एक्स वाई जेड रीजन के चलते कि मेरा इसके लिए मैंने टाइम पे पेमेंट नहीं किया, मेरा मुझे आपको डिस्काउंट देना पड़ेगा, मैं दो महीने का पेमेंट कर रहा हूँ तो मेरा दो महीने का जो लेट पेमेंट चार्जेस है उसमें आप जो है वेवर कर दो, माफ़ कर दो। तो 90 परसेंट सिनारियो में जो है माफ़ कर देता है, तो उस केस में आपका ना केवल पैसा बच जाएगा, साथ ही साथ आपका जो सिबिल में इंपैक्ट हो रहा था वो भी कम हो जाएगा, प्लस NPA का जो कैलकुलेशन है वो दो महीने के लिए रुक जाएगा। मतलब जैसे आप दस हज़ार रुपये पेमेंट करोगे, दो महीने का पेमेंट कैलकुलेट होकर एडजस्ट हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, खाली लेटेस्ट महीने का जो है आपका वो जो है डिले दिखाएगा और आपका NPA का कैलकुलेशन भी कम हो जाएगा। क्योंकि पहला सिनारियो में क्या हो रहा था, पहला सिनारियो में तो आपको दो महीने का लेट मतलब साठ दिन से डिले दिखाएगा, आपने पेमेंट कर दिया दो महीने का, फिर भी आपको जो है दो महीने डिले दिखाएगा, मतलब साठ दिन आपका जो है NPA होने के लिए हो चुका है, मतलब तीस दिन बाकी है। लेकिन इस सिनारियो में क्या होगा, इस सिनारियो में सिर्फ दो या तीन दिन दिखाएगा, क्योंकि लेटेस्ट जो महीने का पेमेंट है वही आपको खाली बाकी दिखाएगा, पुराना दो महीने का तो क्लियर हो गया है ना आपका। तो इस तरीके से आप जो है पूरा पेमेंट किए बिना आपका लोन को जो है NPA होने से बचा सकते हो। सो दोस्तों, तो अगली बार से याद रखिए, जब भी आपका लेट हो जाए पेमेंट करने में तो पहले प्लीज़ जो है नेगोशिएट करिए और लेट पेमेंट चार्जेस को वेव अप करिए, उसके बाद ही पेमेंट करिए। उससे पहले करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, केवल आपका जो है लेट पेमेंट चार्जेस के साथ एडजस्ट होगा। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको हेल्प किया होगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।